सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। मैं चेनाराम महला, असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। बीए प्रथम वर्ष में राजनीतिक सिद्धांत प्रथम प्रश्न पत्र में आज हम अधिनायक तंत्र या अधिनायकवाद के बारे में चर्चा कर रहे हैं। लोकतंत्र से अधिनायक तंत्र किस प्रकार भिन्न है? लोकतंत्र से सभी परिचित हैं राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी, और जो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी नहीं है वो भी लोकतंत्र के बारे में जानते हैं। लेकिन अधिनायक तंत्र का क्या अर्थ होता है? अधिनायक तंत्र से एक हम उदाहरण के तौर पर देखें तो सभी ने हिटलर का नाम सुना होगा। तो कहते हैं कि हिटलर से बड़ा अधिनायकवादी कोई पैदा नहीं हुआ। तो अधिनायकवाद, अधिनायक तंत्र किस प्रकार लोकतंत्र से भिन्न है? क्या है अधिनायकवाद की, अधिनायक तंत्र की परिभाषा और कितने प्रकार के अधिनायक तंत्र मौजूद हैं? तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे अधिनायक तंत्र। सबसे पहले देखते हैं अर्थ व परिभाषा। अधिनायकवाद उस शासन व्यवस्था को कहते हैं जिसमें राज्य सत्ता केवल एक व्यक्ति में निहित होती है और वह संपूर्ण सत्ताधारी होता है। तो राज्य सत्ता एक व्यक्ति में निहित होती है, जहां लोकतंत्र में राज्य सत्ता जो है वो संपूर्ण जनता में निहित होती है, वही अधिनायकवाद में क्या है, एक व्यक्ति में ही निहित है। वह व्यक्ति संपूर्ण सत्ताधारी होता है, उसके आदेश ही कानून है, वो जो कह देता है, वो जो आदेश निकलवाता है, वो स्वतः ही लागू करने पर होते हैं, वो आदेश ही कानून होते हैं। उसकी आज्ञाओं का पालन करना नागरिकों का अनिवार्य कर्तव्य होता है। तो एक ही व्यक्ति में राज्य सत्ता निहित होनी, संपूर्ण सत्ताधारी होना, उसके आदेश ही कानून और उसकी आज्ञा का पालन करना ही नागरिकों का कर्तव्य है। ये जो व्यवस्था है उस शासन व्यवस्था को हम कहेंगे अधिनायकवाद। अल्फ्रेड कोबान ने, जो राजनीति विज्ञान के विचारक हैं, उन्होंने कहा है अधिनायक तंत्र उस एक व्यक्ति का शासन होता है जिसने अपना पद मुख्यतः उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त नहीं किया गया।
अपितु बल प्रयोग तथा जन सहमति से प्राप्त किया। तो यहाँ यह ध्यान रखना है कि अधिनायकवाद लोकतंत्र से भिन्न तो है, ये तो हम सभी समझ रहे हैं, लेकिन अधिनायकवाद राजतंत्र से भी भिन्न है। वो राजतंत्र जिसमें उत्तराधिकार के रूप में उसे अपना पद मिलता है, वो जो उत्तराधिकार से पद प्राप्त नहीं किया हो, यहाँ पे उससे भिन्न है वो। अर्थात अधिनायकवाद ना तो लोकतंत्र है और ना ही राजतंत्र है, उन दोनों से भिन्न है। इसमें अपना पद बल प्रयोग के माध्यम से प्राप्त किया होगा उसने, अथवा जन सहमति से प्राप्त किया होगा। जो विद्यार्थी हिटलर से परिचित हैं उनको पता होगा कि हिटलर को राष्ट्र प्रमुख का जो दर्जा है, जो पद उसने प्राप्त किया था, वो उत्तराधिकार में नहीं मिला था, बल्कि उसने जन सहमति से प्राप्त किया था। धीरे धीरे जनता में इतना ज़्यादा वो लोकप्रिय हो गया कि उस समय जो उस समय उस राष्ट्र में ऐसा ज़रूरत महसूस की जाने लगी कि ऐसा एक हीरो आना चाहिए जो कि हमारा नेतृत्व कर सके और यूरोप में हमारे राष्ट्र का डंका बजा सके। तो इसीलिए अधिनायकवादी व्यवस्था को वहाँ पे स्वीकारा गया और वो अधिनायकवाद वहाँ पे आया। तो उत्तराधिकार में नहीं बल्कि बल प्रयोग तथा जन सहमति से वो शासन करता है, शासन में आता भी है। अधिनायक तंत्र से अब एक नया नाम आता है, देखो, स्वेच्छाचारी शासन का बोध होता है, जो स्वेच्छाचारी शासन होने के साथ साथ अत्याचारी भी होता है। तो ऐसा स्वेच्छाचारी है, उसकी इच्छा ही कानून है। राष्ट्र की इच्छा या जनता की इच्छा वहां पर महत्व या किसी वर्ग की इच्छा वहां महत्व नहीं रखती। अधिनायकवादी जो है, जो व्यक्ति प्रमुख है राष्ट्र का, वो जो इच्छा जाहिर कर दे वही स्वेच्छाचारी, और साथ साथ में वो अत्याचारी भी हो जाता है, क्योंकि उसकी इच्छा का विरोध करने वालों पर वो अत्याचार करेगा ही करेगा। तो ये था अधिनायकवाद। अब देखते हैं अधिनायकवाद के प्रकार। कितने प्रकार की अधिनायकवादी व्यवस्था दुनिया भर में विद्यमान हो सकती है। सबसे पहले देखें तो इसका प्रकार आता है प्राचीन अधिनायक तंत्र। प्राचीन समय में ऐसी व्यवस्था या तो विशेष संकटों का मुकाबला करने के लिए, देखिए अंतर कहाँ आएगा, प्राचीन और आधुनिक दो प्रकार हैं। उसमें प्राचीन में क्या बताते हैं कि प्राचीन समय में ऐसी व्यवस्था या तो विशेष संकटों का मुकाबला करने के लिए या लोक कल्याण के लक्ष्यों को शीघ्रता से प्राप्त करने के लिए अपनाई जाती थी। तो इसका जो है वो जो कह सकते हैं कि इसको लागू करने का जो इरादा जो था वो नेक इरादा था। तो या तो संकट का मुकाबला करना है या लोक कल्याण का कोई लक्ष्य प्राप्त करना है तो उसके लिए ये पद्धति अपनाई जाती थी। रोमन साम्राज्य में संकट के समय वह कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए विशेष अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी। संकट का सामना करने के लिए इन्हें विशेष शक्तियाँ दी जाती थी और इन्हें अधिनायक कहा जाता था। तो संकट आ गया है कोई राष्ट्र पर, उस संकट का सामना करने के लिए विशेष शक्तियाँ किसी एक व्यक्ति को दी जाए और उसे अधिनायक कहा जाता था। संकट समाप्त होने पर अधिनायक का पद भी समाप्त हो जाता था। अधिनायक का कानूनी विधि से चुनाव होता था और कानूनी मर्यादा उसकी रहती थी। तो कानूनी विधि से ही उसका चयन है, कानूनी मर्यादा में वो रहता था, अर्थात कि वो वास्तविक अधिनायक जो आजकल जो परिभाषा चल रही है वो उस पर लागू नहीं होती थी। और वो अधिनायकवाद या अधिनायक वो बनता भी क्यों था? संकट के समय राष्ट्र को सबल प्रदान करने के लिए या लोक कल्याण के लक्ष्यों को शीघ्रता से प्राप्त करने के लिए अधिनायकवाद आता था। तो ये वर्तमान के अधिनायकवाद से भिन्न है, इसका इरादा जो है वो नेक है। इसके लक्षण देखें, प्राचीन अधिनायक तंत्र के लक्षण तो एक प्रकार से ये राष्ट्र के हित के लिए बनता था। प्रथम देखें, अधिनायक पर कानूनी नियंत्रण रहता था। जहाँ अधिनायकवाद की परिभाषा में हम पढ़ते हैं कि उस पर कोई दूसरा नियंत्रण नहीं रहता है, वो उसके आदेश ही कानून है, तो उसके ये खिलाफ बात प्रतीत होती है कि इसमें अधिनायक पर कानूनी नियंत्रण रहता था, अर्थात कि वह स्वेच्छाचारी नहीं हो सकता है, वह निरंकुश नहीं हो सकता था। दूसरी बात जो है, अधिनायक उत्तरदायी था। जो अधिनायक बनता था वो उत्तरदायी भी था कानून के प्रति। तीसरा, अधिनायक का लक्ष्य लोक कल्याण था। जो अधिनायक हैं उनका लक्ष्य जो था वो नेक था, लोक कल्याणकारी लक्ष्य उनका हुआ करता था। चौथा, अधिनायक को वैधता प्राप्त रहती थी, वैध था वो, अवैध नहीं था वो। और पांचवा, समस्त शक्तियाँ अधिनायक में निहित रहती थी, समस्त शक्तियाँ उसमें निहित रहती थी, तभी उसको अधिनायक कहते हैं। लेकिन साथ ही साथ उसमें चार जो अच्छी बातें हमें नजर आती है, कानूनी नियंत्रण था, उत्तरदायी था, जन कल्याणकारी उसका जो है मोटो रहता था, उद्देश्य रहता था, और उसको जनता की वैधता प्राप्त रहती थी। तो यह है प्राचीन अधिनायक तंत्र के लक्षण।
अब आते हैं अधिनायकवाद के, अधिनायक तंत्र के जो दूसरा जो प्रकार है, आधुनिक अधिनायक तंत्र। आधुनिक या अर्वाचीन अधिनायक तंत्र, प्राचीन के बाद में ये जो है दूसरा प्रकार इसका। आधुनिक समय में अधिनायक तंत्र से स्वेच्छाचारी व अत्याचारी शासन का बोध होता है। जो इसकी परिभाषा है उसको यहाँ पे कह सकते हैं कि सही साबित करते हुए इसमें राजसत्ता एक व्यक्ति में निहित होती है। पावर वास्तव में एक व्यक्ति में निहित और राज्य की संपूर्ण शक्ति एक ही व्यक्ति में निहित होती है और वह स्वयं को राज्य का मूर्त रूप समझता। वो कहता है कि मैं ही राज्य हूँ, अर्थात राज्य की सारी शक्तियाँ उसमें निहित रहती थी। तो ये आधुनिक समय का अधिनायक तंत्र, स्वेच्छाचारी, अत्याचारी, एक व्यक्ति राजसत्ता जिसमें निहित रहती थी और संपूर्ण शक्ति उसी में निहित है, राज्य का वो पर्याय हम मान सकते हैं। एलन बोल ने, जो विचारक हैं एलन बोल, उन्होंने अपनी पुस्तक आधुनिक राजनीति और शासन में आधुनिक अधिनायक तंत्र के दो रूप माने हैं, बताए हैं। आधुनिक राजनीति और शासन, एलन बोल की पुस्तक, उसमें उन्होंने उन्होंने जो है आधुनिक अधिनायक तंत्र के दो रूप बताए हैं। प्रथम, सर्वाधिकारवादी अधिनायक तंत्र। कैसा अधिनायक तंत्र है? सर्वाधिकारवादी, सब कुछ उसके अधिकार क्षेत्र में ही आ जाते हैं। वही दल है और वही सरकार है और वही कानून है। इसे कहते हैं सर्वाधिकारवादी। हर जगह उसका जो है प्रसार हो गया है। सर्वाधिकारवादी शासन मुख्य रूप से बीसवीं सदी में अस्तित्व में आए हैं। इसे एक दल जो वस्तुतः एक विचारधारा से अनुप्राणित होता है, सत्ता पर एकाधिकार रखता है। एक ही दल जो है वो सत्ता पर अधिकार रखता है और दल का सर्वोच्च नेता जो है, जैसे नाजी दल का हिटलर था, दल का सर्वोच्च नेता दल के समर्थन के द्वारा एक तरह से अधिनायक की तरह शक्तियों का प्रयोग करता है। तो ये सर्वाधिकारवादी व्यवस्था सब जगह उसी का अधिकार हो जाता है। वो अपने दल की विचारधारा को राष्ट्र पर थोप देता है और दल के बहाने से वो जो दल का सर्वोच्च नेता है वो अपनी विचारधारा को या अपना वो है निरंकुश शक्तियों का प्रयोग राष्ट्र में करता है। इसे कहते हैं सर्वाधिकारवादी अधिनायक तंत्र। उदाहरण देखें, उदाहरण हमारे ध्यान में होने चाहिए। रूस का स्टालिन, जो स्टालिन वहाँ के रूस के शासक हुए, उन्होंने अपने समय में सर्वाधिकारवादी व्यवस्था लागू की। हिटलर का जर्मनी, जर्मनी में उदाहरण आता है हिटलर के रूप में जो नाजी दल का प्रमुख था। और इटली में मुसोलिनी, ये वो समय था जब द्वितीय विश्व युद्ध होने वाला था, तो उससे पहले जर्मनी और हिटलर जो है इटली दोनों में प्रथम विश्व युद्ध के बाद दोनों ही राष्ट्र पराजित राष्ट्र थे और यहाँ की जनता खुद को एक प्रकार से दुखी महसूस कर रही थी। उनको लगता था कि हमारा राष्ट्र वो नहीं कर पाया जो उसको करना चाहिए, तो वहाँ पे सर्वाधिकारवादी व्यवस्था का वहाँ पे जन्म होता है और ये हीरो की तरह वहाँ उभर के आते हैं और कहते हैं कि हम पूरे यूरोप पे आपका राज करेंगे, आपके राष्ट्र को फैला देंगे शक्तियाँ। तो ये उदाहरण स्टालिन का रूस, हिटलर का जर्मनी और मुसोलिनी का इटली। पूर्वी यूरोप के साम्यवादी देश भी कुछ वर्ष पूर्व तक सर्वाधिकारवादी राज्य थे, तो पूर्वी यूरोप में भी इनका असर रहा, वहां पे भी ऐसी व्यवस्था रही। एलन बॉल के अनुसार इनमें निम्नांकित लक्षण पाए जाते हैं जो सर्वाधिकारवादी व्यवस्था है उनमें। प्रथम, व्यक्तिगत तथा सामाजिक गतिविधि के सभी पहलुओं से सरकार राजनीतिक रूप से संबद्ध होती है। तो व्यक्तिगत हो गतिविधि या सामाजिक गतिविधि हो, सभी से सरकार जो है वो संबद्ध होगी, अर्थात कि उस दल का हर जगह हस्तक्षेप होगा। दूसरा, एक ही दल राजनीतिक तथा विधिक रूप से प्रभावी होता है। एक ही दल होगा और वही दल जो है पूरी सरकार को चलाएगा, उस राष्ट्र को चलाएगा। तो एक ही दल राजनीतिक और कानूनी रूप से भी वो प्रभावी होगा। तीसरा, सिद्धांत रूप से स्पष्ट विचारधारा होती है। तो विचारधारा अस्पष्ट नहीं है, स्पष्ट विचारधारा होती है उस दल की और उसी को उसके फॉलोवर मानते हैं और वही विचारधारा लागू करने के लिए उस दल का सर्वोच्च नेता जो है वो अधिनायकवादी बन के उभरता है, जो उस व्यवस्था के अंतर्गत संपूर्ण राजनीतिक सक्रियता का विनियमन करती है। तो एक ही विचारधारा और स्पष्ट विचारधारा होती है जो संपूर्ण राजनीतिक सक्रियता का वो विनियमन करती है। चौथा देखें तो न्यायपालिका तथा जनसंपर्क के साधनों पर सरकार का कठोर नियंत्रण रहता है, चाहे वो न्यायपालिका हो या जनसंपर्क के साधन हो जैसे मीडिया है, तो उन पर सरकार का कठोर नियंत्रण रहता है। वो सरकार का वहाँ पे आलोचना नहीं कर सकते, आलोचना करने का उनको अधिकार नहीं होता है। और पांचवा देखिए, जनता के भाग लेने तथा जनता की स्वीकृति से शासन का वैधीकरण हो जाता है। तो जनता की स्वीकृति उसमें मिल जाती है, जनता द्वारा सहमति उसमें प्राप्त हो जाती है, तो जनता के द्वारा वो शासन जो है वो वैध हो जाता है, अवैध नहीं। तो ये था सर्वाधिकारवादी व्यवस्था। अब दूसरा आता है स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र।
ये अचानक से उभर के आते हैं और थोड़े से समय के लिए होते हैं। इसमें कोई राजनीतिक, स्पष्ट राजनीतिक विचारधारा नहीं होती। तीसरी दुनिया के, देखिए, तीसरी दुनिया के अधिकांश देशों में स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र दिखाई देता है। तीसरी दुनिया से यहाँ पे क्या तात्पर्य है, ये हमें जानना ज़रूरी है। प्रथम दुनिया या पहली दुनिया आधुनिक जो पूंजीवादी देश हैं, पूंजीपति देश हैं, पश्चिम के देश हैं, उन्हें कहा जाता है। दूसरी दुनिया में साम्यवादी विचारधारा के जो मानने वाले देश हैं उन्हें कहा जाता है। और तीसरी दुनिया विकासशील देशों को कहा जाता था, जो 1950 के दशक में नए नए उस दौरान आज़ाद हुए थे, उन्हें कहा जाता था, जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं तीसरी दुनिया। तो तीसरी दुनिया के अधिकांश देशों में स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र दिखाई देता है। अधिकांश देशों, भारत इसमें शामिल नहीं है। ये अस्थायी शासन है जो औद्योगिक तथा आर्थिक विकास के अभाव में परिपुष्ट, ये अस्थायी है, स्थायी नहीं है जैसा मैंने कहा। और औद्योगिक तथा आर्थिक विकास के अभाव में, तो औद्योगिक विकास नहीं होने से आर्थिक विकास वहाँ पे नहीं हो पाया, इस वजह से परिस्फुटित वो हो जाता है, प्रकट हो जाता है, या कह सकते हैं कि अचानक से वो उसकी उत्पत्ति वहाँ पे हो जाती है, फूट जाता है वो। तो अस्थायी शासन है और जनता ये डिमांड करती है, जनता ये सोचती है कि हमारे यहाँ पे भी वैसा ही जो है औद्योगिक विकास होना चाहिए जैसा पश्चिम के देशों में होता है, यूरोप में होता है, पर वो नहीं हो पाता और उसके कारण वहाँ की जनता जो है विद्रोह कर लेती है और सेना के बहाने हो जाता है कई जगह, और कई जगह जो है कोई राजनीतिक दल के सहारे वहाँ पे तख्ता पलट हो जाता है। तो अचानक से वो प्रकट होता है, फूट जाता है। ऐसे शासन तंत्रों के मुख्य लक्षण देखें हम तो वो इस प्रकार है। प्रथम, मुक्त राजनीतिक प्रतियोगिता पर प्रतिबंध। एक बार स्वेच्छाचारी शासन अगर स्थापित हो गया तो वहाँ पे मुक्त राजनीतिक प्रतियोगिता अर्थात चुनाव जैसी जो है संरचनाएँ वो विलुप्त हो जाती है, वहाँ विरोधी दल वहाँ पे समाप्त हो जाता है, कोई राजनीतिक प्रतियोगिता वहाँ पे नहीं रह सकती। दूसरा, कम्युनिज्म जो साम्यवादी विचारधारा है वो, या फासिज्म जो इटली की विचारधारा है, जैसी प्रभावी विचारधारा का इसमें अभाव पाया जाता है। चाहे वो साम्यवादी विचारधारा हो या फांसीवाद की विचारधारा हो, वैसी स्पष्ट विचारधारा इसमें नहीं होती। वो होती है सर्वाधिकारवादी व्यवस्था, जो राजनीतिक दल के सहारे सत्ता पे कब्जा करते हैं। यहाँ तो अचानक से एक विस्फोट होता है और जो है तख्ता पलट होकर के नई व्यवस्था स्थापित हो जाती है, वो होती है स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र। तो स्पष्ट या प्रभावी विचारधारा का अभाव।
तीसरा, राजनीतिक अनुरूपता तथा आज्ञाकारिता प्राप्त करने पर बल। राजनीतिक रूप से अनुरूप वहाँ पे पूरी संपूर्ण जनता को एक ही रूप में ढालने की वहाँ पे कोशिश और आज्ञाकारिता प्राप्त करने पर बल दिया जाता है। चौथा देखिए, नागरिक स्वतंत्रताओं की बहुत कम अनुमति। स्वतंत्रता के नाम पे तख्ता पलट के बाद में सैनिक शासन लागू हो गया, फौजी शासन वहाँ पे लागू कर दिया गया, तो उसके बाद में नागरिक स्वतंत्रताओं के लिए वहाँ पे कहाँ कोई स्थान नहीं बचता है। वैसे ही जब अधिनायकवाद, अधिनायक तंत्र का नाम आ जाता है तो वहाँ नागरिकों की स्वतंत्रता के लिए कोई जगह नहीं बचती है। पांचवा, अक्सर सेना ही सत्ता पर अधिकार कर लेती। तो ऐसा अक्सर देखा गया है ऐसे राष्ट्रों में जो स्ट्रगल कर रहे हैं वहाँ पे सेना ही सत्ता पे अधिकार कर लेती है। हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में भी आपको ऐसे उदाहरण मिलेंगे। जनरल परवेज मुशर्रफ का उदाहरण आप देखिए तो उसी प्रकार अक्सर सेना ही सत्ता पर अधिकार कर लेती है। और अगला, राजनीति पर एक गुट का एक अधिकार रहता है। तो स्वेच्छाचारी शासन लागू होने के बाद में एक गुट का शासन उसमें बन जाता है। उदाहरण देखें, युगांडा, लीबिया, नाइजीरिया और पाकिस्तान को भी इसमें आप शामिल कर लीजिए। ये ऐसे देश हैं, तीसरी दुनिया के देश हैं जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, विकसित देशों की कह सकते हैं स्टेज तक नहीं पहुँच पाए हैं। तो औद्योगिक और आर्थिक विकास के अभाव में यहाँ पे ये अस्थायी शासन, सैन्य शासन जो है वो अचानक से वहाँ पे प्रकट हो जाता है। किंतु ध्यान रखने योग्य जो बात क्या है कि कोई अगर आपसे पूछ ले कि क्या स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र तीसरी दुनिया का पर्याय है, तो वो हमें कतई स्वीकार नहीं करनी चाहिए, क्योंकि तीसरी दुनिया के भी अधिकांश देश ऐसे हैं, हम कह सकते हैं आज भी ज़्यादातर देशों में, जैसे आप उदाहरण के तौर पे कह सकते हैं कि भारत देश का हम उदाहरण दें तो तीसरी दुनिया का है, अभी भी विकासशील देश है, स्ट्रगल कर रहा है, लेकिन आज तक ऐसी नौबत नहीं आई है कि यहाँ पे सेना के द्वारा या किसी संगठन के द्वारा जो है तख्ता पलट किया जाए। तो स्वेच्छाचारी शासन पद्धतियों को तीसरी दुनिया का पर्याय नहीं मान लेना चाहिए। तो ये था अधिनायक तंत्र, प्राचीन और आधुनिक अधिनायक तंत्र, अधिनायक तंत्र की परिभाषा क्या है। तो आज का यह चैप्टर अधिनायक तंत्र। धन्यवाद।